तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ANISHKA CLASSES में। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले छोटा सा निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहेगी। योजना से जुड़ी हुई सारी जानकारी इस चैनल पर मिलती रहेगी और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़ी हुई सारी जानकारी इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आपका टाइम बर्बाद नहीं करते हुए वीडियो को आगे स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे BSTC 3rd counseling list है जो जारी हो चुकी है। BSTC 3rd counseling list jari हो चुकी है, लेकिन दोस्तों कॉलेज चेंज करवाने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा? सबसे ज़्यादा कमेंट यही आ रहे हैं कि सर मेरा नंबर दूर आ गया, अपार्ट मोमेंट है उसका, अपार्ट मोमेंट का ऑप्शन आएगा या नहीं आएगा, सर इसके बारे में एक वीडियो बनाइए और बताइए हमें कि कॉलेज चेंज करवाने का जो मौका है वो मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में वही बात करेंगे हम कि कॉलेज चेंज करवाने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, जाने क्यों नहीं आ रहा है कॉलेज चेंज करवाने का ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन है जो क्यों नहीं आ रहा है कॉलेज चेंज करवाने का और कितनी रही कट ऑफ, इसके बारे में बात करेंगे। बाय ANISHKA CLASSES YouTube channel पर आपका स्वागत है, मैं हूं पवन डेरू। चलिए दोस्तों वीडियो को आगे स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं BSTC 3rd counseling list के बारे में, जो अपार्ट मोमेंट का ऑप्शन आएगा या नहीं आएगा उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहले आ चुके हैं बीएसटीसी की जो ऑफिशियल साइट है उस साइट पर हम आ चुके हैं। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हम बीएसटीसी की जो ऑफिशियल साइट है इस साइट पर आ चुके हैं। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। ये वही नोटिफिकेशन है जो आप देख सकते हैं, notification for third round allotment. ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो ऑप्शन है एक दो तीन, थ्री ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहे हैं। तो दोस्तों ये ऑप्शन है जो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर एक अलग से ऑप्शन आएगा जो कि आने की तिथि क्या है दोस्तों उसकी, तो उसकी तिथि है दोस्तों सात, सात प्लस नौ, सात और नौ के बीच में यहाँ पर एक ऑप्शन आ सकता है दोस्तों। यह, ये कंफर्म नहीं है दोस्तों कि यहाँ पर ऑप्शन आएगा या नहीं आएगा, लेकिन बीएसटीसी की ऑफिशियल साइट पर जो बात करने पर यह बताया जा रहा है कि सात, सात या नौ के, सात से लेकर के नौ के बीच कभी भी आ सकता है। आएगा तो, अगर नहीं आएगा तो नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस पर ये प्रोसेस चल रही है दोस्तों कि क्या प्रोसेस चल रही है मैं बताना चाहता हूँ आपको कि अपार्ट मोमेंट पर ये प्रोसेस चल रही है कि कितनी कॉलेजों में कितनी सीटें अभी तक खाली है, अगर खाली नहीं है तो बच्चे कितने अपार्ट मोमेंट करवा रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अभी लिस्ट जारी हुई है। ठीक है दोस्तों, तो इस लिस्ट में पता चलेगा कि अपार्ट मोमेंट का ऑप्शन आएगा तो कितने बच्चे दूर के हैं, कितने पास के हैं। तो एक, एक कॉलेज में जो बच्चे दूर से आए हुए हैं वो, वो चेंज करवाएंगे और उसी कॉलेज, उस कॉलेज से जैसे कि नागौर, मैं नागौर से बिलोंग करता हूँ तो नागौर वाले जयपुर जाएंगे अपार्ट मूवमेंट करवा करके और जयपुर वाले नागौर आएंगे। जिस बंधु का नंबर आया है क्योंकि वो अपने घरे ज़िले में ही वो बी, जो BSTC है वो कर सके। ठीक है दोस्तों, इतना आपके समझ में आ गया होगा। इसके बाद दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ कि जो अपार्ट मूवमेंट का ऑप्शन आएगा तो वो आएगा सात और नौ के बीच में। अगर दोस्तों आप समझ लेना सात और नौ के बीच में नहीं आए ऑप्शन तो अपार्ट मूवमेंट करवाने का कोई भी ऑप्शन नहीं आएगा। ये मेरी गारंटी है सौ प्रतिशत, ये गारंटी है मेरी सौ प्रतिशत। जी हाँ दोस्तों, सौ प्रतिशत ANISHKA CLASSES पर ये सौ प्रतिशत गारंटी ली जा रही है कि अगर सात और नौ के बीच में अगर अपार्ट मूवमेंट का ऑप्शन नहीं आया तो उसके बाद दोस्तों ऑप्शन आने का नहीं है, क्योंकि आपको रिपोर्टिंग करवा ले करवा लेनी है नौ तक, तो उसके बाद फीस सात तक, तक जमा करवा लेनी है आपको। लेकिन दोस्तों फीस तो कहीं पर भी जमा कराओ, वो एक बार फीस होने वाली है, चाहे उसके बाद आप अपॉइंटमेंट करवा सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अपार्ट मूवमेंट तो दोस्तों एक, एक वर्ष आप मान लीजिए कि आप जयपुर से बिलोंग कर रहे हैं तो जयपुर में एक, एक साल की आपने BSTC कर ली और दूसरे साल के लिए दोस्तों आप अपना ज़िला है वो चेंज कर सकते हैं और जो कि गृह जिला है वो ले सकते हैं यहाँ पे। तो अपार्ट मूवमेंट तो दोस्तों एक साल पूरी करने के बाद भी हो सकता है, अपार्ट मूवमेंट तो कभी भी हो सकता है। तो दोस्तों पहले एक बार नौ तारीख तक, नौ अक्टूबर तक आप अपनी रिपोर्टिंग करवाएं और सात तारीख तक अपनी डिपॉजिट जो फीस है अपार्ट मूवमेंट की, जो अपार्ट मूवमेंट करवाने से पहले वो फीस जमा करवा दे सात तारीख तक। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा मौका है ये। और सात तारीख से नौ तारीख के बीच में अगर ऑफिशियल साइट से हमें पहले जानकारी मिलेगी, जी हाँ दोस्तों ऑफिशियल साइट से तो हमें पहले जानकारी मिल जाती है, क्योंकि ऑफिशियल साइट भी थोड़ी बिजी रहती है तो लेट यहाँ पर शो होती है। जैसे कि संस्कृत वाला काफ़ी, संस्कृत का जो परिणाम है वो काफ़ी लेट शो हुआ था, उसी तरह दोस्तों काफ़ी लेट शो होता है यहाँ पर, लेकिन हमारे पास है जो सबसे पहले ही आ जाती है। ठीक है दोस्तों, तो जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो BSTC से रिलेटिव होगा, तो मैं सबसे पहले यहाँ पर ANISHKA CLASSES पर डालूंगा। तो एक बार छोटा सा पुनः निवेदन है कि चैनल को SUBSCRIBE कर बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि इसी तरह के लेटेस्ट क्वालिटी के साथ विश्वास भी देता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।